एलो एवरिवन आइम पूज़ा बार्दवाच वेलकम यू अनार यूट्यूब चैनल एलफा टेकनोलोजी आज का जो हमारा टॉपिक है वो हूम टैब के क्लिपबोर्ड ग्रुप के बारे में आज हम पढ़ेंगी की क्लिपबोर्ड होता क्या क्लिपबोर्ड एक कलेक्शन होता है कट, कोपी, पेस्ट एंड, फॉर्मेट पेंटर का क्लिपबोर्ड एक बहुत ही अच्छा फंक्शन होता है इसमें आप कट या कोपी किये हुए 24 टेक्स या इमेज स्टॉर कर सकते हैं इसके बाद मैं आपको बता दूँ अगर आपका कम्प्यूटर ओन है तब ही आपके जो क्लिपबोर्ड में डाटा है वही सेव रहेगा अगर आपका कम्प्यूटर ओफ हो जाता है तो क्लिपबोर्ड में जो भी डाटा है आपका वो चला जाएगा तो देखते हैं, पहला option हमारा cut का कैसे use करेंगे, मैंने यहाँ पर दो slide ले हैं, कोई भी slide के उपर कुछ भी text type करना है, क्या करोगे आप जैसे इस text को यहाँ से select करते हो, उसके बाद first option आपने use करना है cut का, cut का मतलब क्या है, जो भी आपने selection किया है, वो यहाँ से remove हो cut करने के लिए इस option पर click कर सकते हैं, दूसरा आप इसके shortcut की control plus x भी use कर सकते हैं, जैसे आप इसको यहाँ से cut करेंगे, यहाँ से delete हो जाएगा, अब मैं चाहती हूँ कि इसको मैं यहाँ पर paste करूँ, जैसे मैंने enter किया और यहाँ पर control plus v, तो मेरा क्या हो गया, clipboard जो मेरा option है, वहाँ से cut हो गया और मेरा यहाँ पर paste हो गया है, next option आता है आपका इसी के अंदर copy, मानलो मैंने इस word को यहाँ से select किया, select करने के बाद मैं इसको क्या करती हूँ, control plus c से copy कर सकती हूँ, या फिर हम इसका option यह वाला भी यहाँ से use कर सकते हैं, जैसे मैंने control plus c किया, अब मैंने क्या कर दिया, इसको copy कर दिया, अब मैं चाहती हूँ, इसको यहाँ पर paste करना, तो उसके लिए हम इस option का use करेंगे, अगर आप shortcut यूज करना चाहते हैं, तो control plus v से भी आप इसको यहाँ पर paste कर सकते हैं, अभी आपने क्या देखा, cut में मेरा यहाँ से cut हो गया था, य यहाँ भी आ गया है, अब मैं देखती हूँ, कि क्या यह data मेरा, जो मैंने अभी clipboard को cut और copy किया था, clipboard में चेव है या नहीं, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, clipboard में जाने के लिए इस arrow पर click करेंगे, और आप आप देख पा रहे हैं, कि यह दोनो data यहाँ पर save है, काम करन दोनो time मैंने जो clipboard copy और cut किया था, यहाँ पर आपको show हो रहा है, अगर आप चाते हैं इन दोनों को paste करना, अभी जैसे मैं next यहाँ पर cursor move करती हूँ, और क्या करती हूँ, पेस्ट all पर click करती हूँ, जैसे आप paste all पर click करेंगे, तो दोनों जो clipboard हैं आपके यहाँ पर paste हो अगर आप चाते हैं इनको यहाँ से clear करना, तो आप clear all से इसको यहाँ से clear भी कर सकते हैं, अभी आपको दिखा रहा है clipboard empty, अब हम बात करेंगे paste special option के बारे में, आपने क्या करना है, एक बार मैं इस clipboard को यहाँ से delete कर देती हूँ, आपने इसको select करना है, इसके उपर कोई formatting करनी है, जैसे bold, italic या आप इसका यहाँ से color भी change कर सकते हैं, अब आपने क्या करना है, इसको copy करना है, copy करने के बाद, आपने इसको paste करने के लिए paste special option में जाना है, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, इस एरो पर click करेंगे, और यहाँ पर आपको first option मिलता है, use destination थी, मतल आपको यहाँ पर paste करने का destination चाहिए, जहाँ पर भी आपका cursor होगा, वो आपका clipboard, जैसे हमने भार से किया था, वही काम आप अंदर से भी कर सकते हैं, next option आता है, keep source formatting, मतलब जिस text को आपने, जिस formatting के साथ copy किया था, उसी source को इसने यहाँ पर क्या कर दिया है, paste कर दिया है, next आपका आता है, picture, जैसे आप picture पर click करेंगे, तो जो आपने paste किया है, वो आपका एक picture के format में आपको दिखाई देगा, आप इसको move भी करवा सकते हैं, और देख पा रहे हैं, कि जैसे आपने इसको picture format में move किया है, तो यहाँ पर picture का format on हो गया है, अगर आप जाहें इसके कोई भी style apply करना, तो आप इहां से इसके style को change कर सकते हैं, next option आता है, आपका इसी के अंदर, keep text only, इसका मतलब क्या है, आपने जो भी text copy किया था, keep text only, मतलब आपको इहां पर दिखा रहा है, कि जहां पर मेरा cursor था, वहां पर इसने only text को paste कर दिया है, मतलब जितनी भी formatting थी, वो आपकी यहां से remove हो गई है, normal text आपका paste हो गई है, इसके बाद next option आता है, मैं next slide पे आपको दिखा देती हूँ, यहां पर मैंने image लिए है, और कुछ text type किया हुए, आपने क्या करने है, text copy करना है, और इसके उपर जो formatting करना चाहों, यहां से आप कर सकते हो, इसके color को change कर सकते हो, अब आपने क्या करना है, इस text को यहां से select करना है, select करने के बाद आप क्या करेंगे, copy, copy करने के बाद आपने paste special option में जाना है, paste यहां पर, इसके बाद आता है html format, इससे क्या होता है, normal आपका text जो html format में है, वो यहां पर paste हो जाएगा, formatted text में, normal जो आपने इ टेक्स देख लेते हैं मैंने ये दोनों उक्षन आपको बाहर भी बताये थे जैसे आप यहाँ आपने आपको दिखा देती हैं इसको जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे और ओके करेंगे तो क्या होगा जो भी आपने हाँ कॉपी किया था वो अन फॉर्मेटिंग मतलब उसकी फ करोगे तो क्या होगा आपको इसके बैक ग्राउंड का जो एरिया है वो दिखाई नहीं देगा लेकिन जो आपने सिम्पल पिच्चेर में अंग्रे बात करना होगा जो डाटा एक पर मैंने लिखा था यहाँ पर वो मैं डिलीट कर लेते हूँ अब आपने इस डाटा को सेल कर लेनी है जैसे मैंने बोल्ड किया हुआ है इसको इटैलिक अंडरलाइन कर लेती हूं और इसको मैंने शैडो दिया अल्रेडी हमारा क्या है रेड अब मैं next में कुछ भी वर्ड लिख लेती हूं जैसे यहां पर मैंने लिखा अब आपने क्या करना है जो भी यह फॉर्मेटिंग है सारी की सारी इसके उपर पेस्ट करनी है तो उसके लिए हम यूज करेंगे फॉर्मेट पेंटर ऑप्शन को फॉर्मेट पेंटर क्या करता है सेम फॉर्मेटिंग को एक जगह से कॉपी करके दूसरी जगह पर पेस्ट कर अब जाने है format painter option पर जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने देखो ये brush आ गया है इसका मतलब किया है जो भी formatting आपने यहां से उठाई है वो सारी copy हो गई है अब जहां आप इसको paste करना चाहते हैं उस word को इसके उपर ले जाके छोड़ दीजिए अब देख पा रह करेंगे copy के लिए और अगर आपने paste करना है उसके लिए आप control प्लस shift प्लस V से इसको paste कर सकते हैं I hope guys आपको सभी option clipboard के जो मैंने बताए अच्छे से समझ में आए हूंगे अगर आपको समझ आया तो please video को like and share कीजिए channel को subscribe कीजिए और next video की notification की लिए bell icon प्रेस करना ना भू आग प्रेस के लिए और आपको सब्टिय है मैं सब लिए और आपको ख spots one इंगे युथे के लिए टीका लिए और अणे फटे लिए सवी ऑट से हैं और आपको से की Naroo कि आपको से है